दुनिया भर से सनातन धर्म की सारी खबरों से रहना चाहते हैं अपडेट तो सब्सक्राइब करें दी साइंट फिक हिंदू को कर दो कर दो कर दो हिंप यह एक मुस्लिम वेबसाइट मुस्लिम वेबसाइट में इस लिए कह रहा हूं कि इसका नाम है मुसलिम मिरर वेबसाइट ने एक आर्टिकल लिखा उसमें इसका टाइटल यह दिया है कि बिजेपी गौवर्मेंट भारत में मस्जिदों को तोड़ रही है जबकि प्रधान मंतरी मोदी संयुक्त अरब अमिरात और इसलामिक देशों में मंदिर बना रहे हैं उसका उधगाटन करवा रहे हैं ये एक इंडियन मुस्लिम का ही लिखाले हो सकता है और उनका है भी इस पर ये बता रहे हैं कि कैसे भारत में मस्जिदें तोड़ी जा रही है और यूए में मंदिर बन रहा है यहां लिखा हुआ है कि यहां अतिकर्मन हटाने के नाम पर सदियों पुरानी मस्जिद को भी जम इंदोज कर दिया गया है और यहां पर मदर्सों, कब्रिस्तानों और मजारों का भी विधवन्स किया जा रहा है तो अगर इनको यह दर्द लग रहा है तो यह हमारा पिछला वीडियो है जिसमें हमने बताया है कि किस तरह से सवदी ने 98% मदीने को तोड़ डाला है यह 98% मदीने को यह कोई हवावाई बात नहीं है यह रियालिटी है तो चलिए आज इस पर थोड़ा विस्तार से जानते हैं देखते हैं कि क्या है पूरा माजरा स्वागत है आपका दी साइंटिफिक हिंदू पर यहां पर साउदी अरब के शहर कतीफ में शिया मुसल्मानों की एक और मस्जिद को धस्त कर दिया यह देखिया फोटोज है उसके आपको अर्टिकल्स मिल जाएंगे सारी चीज़े हैं आपर और इनको तोड़ा क्यों गया क्योंकि वहां पर उनको कर्स्ट्रक्शन करना था अब आप बताईए एक इसलामिक देश जहां पर कर्स्ट्रक्शन करने के लिए मस्जिद तोड़ी जा रही है वहां कोई प्रब्लम नहीं लेकिन भारत में जहां अवैद जगों पर मस्जिदे बनी हैं उनको तोड़ा जा रहा है और तो इतने सारे इसलामिक देश हैं कि आ सब्सक्राइब ಇ устройकंथन के बास मजार मंदर्elp के बास मजार स्कुले में उनिवर्सिटेइज में मतार हैं और जगहें मतारें तो आपको इससले दिक्कत है और मजारें नहीं चाहिए बनाया फिले लिए अगर किशी का गार होगा तो सरकार क्या करेगा सबस्रत तोड़ दे वहाँ पर भी construction के लिए तमाम मस्जिदों को तोड़ा गया और तोर UA में मस्जिदें इतनी हैं भी नहीं जितनी भारत में दुनिया भर में सबसे जादा मस्जिदें अगर कहीं हैं तो वो भारत में हैं उधारन के लिए अगर आप समझना चाहें कि UA में कितनी मस्जिदें तोड़ी गई हैं तो इसको आप इस आर्टिकल से समझ सकते हैं जहाँ पर 2015 में UA में कुल 183 मस्जिदे थी लेकिन 2019 आते ये सिर्फ 163 ही बची यानि कि कई मस्जिदों को UA सरकार ने भी जम कर तोड़ा है इसके लावा इरान और इराक जैसे देसों में तमाम मस्जिदे तोड़ी जा रही हैं कस्टक्सन के लिए और तो और उन मस्जिदों में कोई जान रहा है लेकिन भारत में अगर कोई मस्जिद या मजार हटा दी जाती है तो इन सो कॉल्ड मुस्लिम परस्त लोगों को काफी ज्यादा समस्या हो जाती है और तो अभी चिन्नाई में भी एक मस्जिद तोड़ी गए थी और बाकाइदा उस पर सुप्रीम कोड का आदेश आया था लेकिन फिर भी वक्फ बोड ने कहा था कि यह तो गलत है यानि कि अब देश कैसे चलेगा इसका ठेका वक्फ बोड लेगा ले भी रहा है लेकिन अगर मैं आपको एक लिस्ट में बताना चाहूं कि अब तक कितनी मस्जिदें शाओदी अरब ने तोड़ी हैं तो जानकर इनके भी खोश उड़ जाएंगे जिसमें अलमनरतीन मस्जिद, सेद इमाम अलुलरैदी अबन जफार शादिक की मस्जिद, अबु रशीद की मस्जिद, सल्मान अलफार्सी मस्जिद, जो की मदीना के अंदरी थी, रजत अस्शम्स मस्जिद, ये भी मदीना की मस्जिद है, और तोर हम्जा की भी मस्जिद और उनकी कब्र जो कि उहुद पहाड़ पर थी इन सब को तोड डाला गया दोस्तों इसमें आप गौर करेंगे तो कहा गया है कि साओधी अरेबिया है दिस्तों इसमें आप गौर करेंगे आप देर हिस्टोरिकल एंड रिलिजियस साइट तो मक्का के अंदर यह इससा दिक्राइब जिसके आसपास लोग परिक्रमाशी करते हैं इसको छोड़ दें तो सारा आसपास का जो इतिहासिक सामराज कहें तो वो सब धस्त कर दिया गया है यानि साओधी अरब पूरी तरह से अपने इतिहास को ही मिटाना चाहता है इसके बारे में एक रिसर्चन ने ये कहा है कि साओधी सरकार अपने इतिहास को पूरी तरह से वाइप आउट करना चाहती है यानि पूरी तरह से मिटा देना चाहती है यह सारे उदारण काफी हैं कि साओधी अरब क्या करना चाहता ह ये सारी के सारी जगह मक्का के जो मुख्य मस्जिद है उसी के आसपास की हैं, यानि मक्का में सिर्फ कावे की जगह को छोड़ दिया जाए, हज करने जिसके लिए लोग आते हैं उस जगह को छोड़ दिया जाए, तो आब वहाँ कुछ नहीं बचा है, पूरा का पूरा इतिहास को वाइप आउट कर दिया शाओदी सरकान और सबसे बड़ी बात ये है कि ना सिर्फ ये उस साइट को मिठा देते हैं इतिहासी घर तोड़ देते हैं फिर चाहे वो मुहम्मद साहब का ही घर हो अली का घर हो उनकी कबरें हो इसको धुस्त नहीं करते हैं बलकि इसकी जगह पर होटल बना देते हैं और तो और ट्वाइलेट बना देते हैं ऐसी तमाम चीजें और तमाम ऐसी लंबी लिस्ट हैं जिनको शाओदी अरब में तोड़ा गया लेकिन इससे इनको कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत किस से है सिर्फ और सिर्फ भारत से भारत में अगर कोई इलीगल और अवैद मजार भी बनाई जाती है तो उसका भी धुस्तिकर नहीं होना चाहिए अगर आप पुलिस बल भेजेंगे तो हलदानी में जो कुछ हुआ ऐसा ही ये लोग और भी करेंगे तो इसे क्या समझा जाए ये खरना क्या चाहते हैं शायद इसके बारे में आप अच्छे से जानते हैं दोस्तों उमिद करते हैं या वीडियो आपको पसंद आया होगा कै कैसा लगा कमेंट करें बिलते हैं आप से गले वीडियो में तब तक के लिए हिंज भारत वन दे मातरम